नमस्कार, मैं हूं ज्योतिषाचार्य डॉक्टर अरविंद त्रिपाठी। आप देख रहे हैं भाग्य गुरु कार्यक्रम। भाग्य गुरु कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपसे बात करेंगे कि आज की panchang की क्या स्थिति है, सूर्योदय कब होगा, सूर्यास्त कब होगा, चंद्रोदय कब होगा, चंद्रास्त कब होगा, राहु काल कब है, दिशाशूल कब है, कौन सी तिथि है, कौन सा नक्षत्र है, कौन सा योग है, कौन सा करण है, ये सारी बातें हम आपको बताएंगे। आज का महामंत्र क्या है, महामंत्र का जप कैसे करेंगे, जप करने से आपको क्या फायदा मिलेगा। बारह राशियों की भी बारे में बताएंगे कि बारह राशियों की क्या स्थिति है, किस राशि का भाग्योदय होगा, कौन विदेश जाएगा, किसकी प्रगति होगी, कौन राजनीति में जाएगा, किसको विदेश यात्रा का योग बन रहा है, किसको आयात निर्यात से धन मिलेगा, किसके घर में किलकारी गूंजेगी, किसके घर में शहनाई बजेगी, किस अंक के प्रयोग करने से आपको अपार सफलता मिलेगी, किस रंग के प्रयोग करने से आपकी महान उन्नति होगी, सावधानी क्या बरतनी, उपाय क्या करना है, सारी बातें बताऊंगा। गुरु के नुस्खे भी बताऊंगा, दर्शकों के प्रश्नों का उत्तर भी दूंगा। आज जिनका जन्मदिन है उनके भी बारे में बताऊंगा। आप देखते रहिए भाग्य गुरु कार्यक्रम। बात करते हैं आज के panchang की। आज है 22 november 2023, दिन है बुधवार। सूर्योदय होगा सवेरे छह बजकर अड़तालीस मिनट पर, सूर्यास्त होगा शाम को पाँच बज के पच्चीस मिनट पर, चंद्रोदय होगा दोपहर दो बज के ग्यारह मिनट पर, चंद्रास्त होगा अगले दिन दो बज के बाईस मिनट पर। आज चंद्रमा कुंभ राशि में, शुक्ल पक्ष है, दसवीं तिथि है, पूर्वा भाद्रपद नक्षत्र है, हर्षण योग है। आज शुभ मुहूर्त नहीं है कि कोई नया खरीदारी करें। राहु काल है दोपहर बारह बज के सात मिनट से लेकर के अपराह्न काल एक बज के छब्बीस मिनट तक। उत्तर दिशा का दिशाशूल है। आज आपको एक चीज बात का ध्यान रखना है कि दिशाशूल में यात्रा न करें। लगता है कि यात्रा पूर्व निर्धारित है तो आप शुभ मुहूर्त में प्रस्थान निकाल के तब यात्रा करें। राहु काल में कोई भी कार्य न करें। और आज कोई भी महत्वपूर्ण कार्य करने के लिए शुभ मुहूर्त नहीं है तो नया कार्य करने से परहेज करें। अब आइए बात करते हैं आज के महामंत्र की। आज का महामंत्र है ओम वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि संप्रभा निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। यह जो महामंत्र है यह प्रथम पूज्य भगवान श्री गणपति देव का है, जो देवताओं के सेनापति हैं। भगवान श्री गणपति की आराधना करने से कार्य निर्विघ्न संपन्न होता है, विघ्न बाधाएं दूर होती हैं और भगवान श्री गणेश की कृपा से सारे कार्य बहुत ही अच्छे से स्मूथली होता रहता है, कोई दिक्कत नहीं आती। यदि आपकी कुंडली में बुध ग्रह नीच का है, एक छः बारह स्थान में है और आप कर्जे से परेशान हैं तो आप भगवान श्री गणेश की आराधना करें।
अगर आपको किसी प्रकार की नौकरी नहीं मिल रही है, परेशान है, संतान सुख का अभाव है, दाम्पत्य जीवन खराब है, ऐसे परिस्थिति में इस महामंत्र का जप करिए, आपके लिए बेहतरीन होगा। अब आइए हम बात करते हैं बारह राशियों के बारे में कि आज की बारह राशियों की क्या स्थिति है, किसका भाग्योदय होगा, किसको सरकारी नौकरी मिलेगी, किसको उच्च पद की प्राप्ति होगी, किसकी पदोन्नति होगी, कौन विदेश जाएगा, कौन राजनीति में जाएगा, किसका भाग्योदय होगा और किस रंग के प्रयोग करने से आपको लाभ मिलेगा, किस रंग के प्रयोग करने से आपको अपार सफलता मिलेगी, सावधानी क्या बरतनी है, उपाय क्या करना है, सारी बातें हम आपको बताएंगे। आइए शुरुआत करते हैं मेष राशि से। जो मेष राशि के जातक हैं, आज का दिन आपके लिए बहुत अच्छा है। जो भी आपकी इच्छाएं होगी पूर्ण होगी, प्रयासरत कार्यों में सफलता मिलेगी, चतुर्दिक सफलता मिलेगा, इच्छित धन लाभ होगा, धन धान में वृद्धि का योग बन रहा है, नए प्रकार का व्यापार करने के अवसर मिलेंगे। विद्यार्थियों के लिए कालखंड अति उत्तम है। विद्यार्थियों के लिए पढ़ाई लिखाई के लिए विदेश जा सकते हैं। जो खेल के क्षेत्र में अपना करियर बनाना चाहता है उसके लिए टाइम अच्छा है। अगर कोई विद्यार्थी लॉ के फील्ड में, मेडिकल के फील्ड में या इंजीनियरिंग के फील्ड में अच्छा कुछ करना चाहता है तो उसके लिए यह कालखंड बहुत ही अच्छा है। आपको एकेडमिक लाभ मिलेगा, धन धान के क्षेत्र में किया गया प्रयास सार्थक होगा, आपको बड़े पैमाने पर धन लाभ मिलने की संभावना बन रही है। सावधानी क्या बरतनी है, एकाग्र होकर अपने कार्य क्षेत्र में लगे, सफलता मिलने का प्रबल योग बन रहा है। उपाय क्या करना है, सूर्यदेव को जलाभिषेक करें। कैसे करेंगे, तांबे का पात्र ले लीजिए, उसमें चावल लाल अक्षत डाल लीजिए, चावल को लाल रंग में रंग लीजिए, केसर डालिए, रोली डालिए और गुड़ डालिए और लाल रंग का पुष्प डालिए, गुलाब का फूल हो चाहे अड़हुल का फूल हो, डाल करके सूर्यदेव का अभिषेक करिए। ओम घृणि सूर्याय नमः, इस मंत्र से अभिषेक करिए, आपका सूर्य ग्रह मजबूत होगा। शुभ अंक है आठ, शुभ रंग है लाल, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। बात करते हैं वृष राशि की। जो वृष राशि के जातक हैं, आपके द्वारा किया गया प्रयास सार्थक होगा, प्रयासरत कार्यों में अपार सफलता मिलेगी, माली हालत अच्छी होगी। यदि आप लेखक हैं, साहित्यकार हैं तो उससे आपको धन मिलेगा, आपका करियर शानदार होगा। परिश्रम से अत्यधिक लाभ प्राप्त होने की संभावना बन रही है। दूर देश की यात्रा होगी, आध्यात्मिक विकास का योग बन रहा है। यात्रा, तीर्थाटन, देशाटन इत्यादि से आज आपको लाभ मिलेगा। सरकारी नौकरी मिलते हुए दिख रही है। सावधानी क्या बरतनी है, आज सावधानी आपको बरतनी कि आपको अपने गुस्से पर नियंत्रण रखना उचित रहेगा। उपाय क्या करना है, सफेद वस्त्र दान करें, किसी गरीब को दूध या दही खिलावें। शुभ अंक के साथ शुभ रंग है बैगनी, लक मीटर है सात। हरे कृष्ण।
बात करते हैं मिथुन राशि की। जो मिथुन राशि के जातक हैं, आज का दिन आपके लिए बहुत अच्छा है। आपकी जो परेशानियां हैं दूर होंगी, आपको रुका हुआ धन प्राप्त होगा। प्रयासरत कार्यों में अप्रत्याशित रूप से सफलता मिलने का योग बन रहा है। परिवार में नए मेहमान के आगमन का योग बन रहा है। मेहमान के आगमन से परिवार में खुशियों का माहौल होगा। पत्नी का सुख प्राप्त होगा। चतुर्दिक लाभ से मन प्रसन्न रहेगा। दूर देश की यात्रा होगी। बच्चों की टेरिटरी में दखल अंदाजी न करें। शेयर ट्रेडिंग से धन लाभ मिलेगा। फाइनेंस के क्षेत्र में बड़ी सफलता मिलेगी। शेयर ट्रेडिंग से भी धन लाभ मिलते हुए दिख रहा है। सावधानी क्या बरतनी है? पॉजिटिव सोचें, नेगेटिव न जाएं। पॉजिटिव सोचना ही आपके लिए बेहतर होगा और आपके करियर के लिए भी अच्छा रहेगा। उपाय क्या करना है? गाय को हरा चारा खिलावें, हरी वस्तु का दान करें और चिड़ियों को हरा चिड़ियों को दाना खिलावें। शुभ अंक है छः, शुभ रंग है सी ग्रीन, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। बात करते हैं कर्क राशि की। जो कर्क राशि की जातक हैं, आज आपके अंदर जो अपनी ऊर्जा है उसको सही दिशा में लगावें। आपके पास अपरिमित ऊर्जा है, ऊर्जा का दुरुपयोग न करें। बड़ी सफलता का योग बन रहा है। विद्यार्थियों के करियर के लिए बहुत ही अच्छा समय चल रहा है। आप जिधर भी एफर्ट करेंगे उसमें आपको बड़ी सफलता मिलेगी, धन लाभ मिलेगा, षड्यंत्रकारी विफल होंगे, माता-पिता का सुख मिलेगा, भाई बहनों का सुख मिलेगा। प्रॉपर्टी इत्यादि अगर आपने खरीदने की प्लान की है तो आपकी प्लानिंग सफल होगी। सावधानी क्या बरतनी है? आपको सावधानी बरतनी की जो आपकी ऊर्जा है ना, उसको सही दिशा में लगावें। आलस्य का परित्याग करिए। उपाय क्या करना? लाल वस्त्र दान करिए, जरूरतमंद को भोजन और शिक्षा की व्यवस्था करिए, आपके लिए श्रेयस्कर रहेगा। शुभ अंक है आठ, शुभ रंग है केसरिया, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। बात करते हैं सिंह राशि की। जो सिंह राशि के जातक हैं, आज आपको नए व्यापार एवं व्यवसाय से बड़े पैमाने पर लाभ मिलेगा। आपको व्यापार से भी लाभ मिलते हुए दिख रहा है। विदेश में नया व्यवसाय खोलने के अवसर मिलेंगे। साहित्यिक जगत में आज आपको काफ़ी नाम होगा, यश मिलेगा, प्रतिष्ठा बढ़ेगा और साहित्यिक क्षेत्र से आय के संसाधन भी प्राप्त होंगे। न्यायालय में अगर कोई भी वाद विवाद चल रहा होगा तो उसमें आपको विजयश्री मिलेगी, परेशानियां दूर होंगी और दूर देश की यात्रा होगी, घर बनाने का अवसर प्राप्त होगा। सावधानियां क्या बरतनी है? गुस्से पर नियंत्रण रखें, सोच समझ करके किसी कार्य को करने की जरूरत है। आपका समय अनुकूल चल रहा है। उपाय क्या करना? सूर्यदेव की पूजा अर्चना करें, जलाभिषेक करें। शुभ अंक है पांच, शुभ रंग है मैरून, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। बात करते कन्या राशि की। जो कन्या राशि के जातक हैं, आज आपको लेखन एवं साहित्य के क्षेत्र से धन लाभ मिलेगा।
आपको सम्मान प्राप्त होने की संभावना बन रही है। भूमि, भवन, जमीन, जायदाद, प्रॉपर्टी, कृषि योग्य भूमि खरीदने के सुंदर अवसर प्राप्त होंगे। आपको संतान सुख मिलने की संभावना बन रही है। विद्यार्थियों के लिए और उनके करियर के लिए सर्वोत्तम समय चल रहा है। पढ़ने के लिए विदेश जा सकते हैं। खेल के क्षेत्र में आप अच्छा प्रदर्शन करेंगे। अगर आप कोई मैच या कोई नया टारगेट बना के कोई कार्य करेंगे तो उसमें आपको अप्रत्याशित रूप से बड़ी सफलता मिलते हुए दिख रही है। सावधानी क्या बरतनी है, आप अपनी ऊर्जा का प्रयोग सही दिशा में करें, निगेटिव सोच से बचें। उपाय क्या करना, भगवान श्री गणेश की आराधना करें। शुभ अंक छह, शुभ रंग हरा, लक मीटर है आठ, हरे कृष्ण। बात करते हैं तुला राशि की। जो तुला राशि के जातक हैं, आज आपकी प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी होगी, आय के संसाधनों में वृद्धि होगी, मान सम्मान बढ़ेगा, रोजी रोजगार के क्षेत्र में किया गया प्रयास सार्थक होगा, नए रोजगार से लाभ मिलेगा। आयात निर्यात का योग बन रहा है, विदेश जाने का योग बन रहा है। समुद्र के किनारे व्यापार करेंगे, उससे आपको अपार सफलता मिलेगी। परिवार में शुभ और मांगलिक कार्य होने का योग बन रहा है। आज आपको अचानक धन लाभ मिलते हुए दिख रहा है। आपकी माली हालत सुदृढ़ होगी। परिवार में कुछ नए तरह के कार्य होने से मन प्रसन्न रहेगा। आज आपको अपने आत्मसम्मान को लेकर के चिंतित होने की जरूरत नहीं है। पॉजिटिव सोचें, पॉजिटिव करें और मन में जो वहम है उसको निकालने की जरूरत है। सावधानी क्या बरतनी है, रोग और शत्रु से सावधानी बरतें। उपाय क्या करना है, अपनी वाहन को श्वेत वस्त्र या चांदी का सिक्का उपहार दें। शुभ अंक है दो, शुभ रंग है नीला, लक मीटर है सात, हरे कृष्ण। बात करते हैं वृश्चिक राशि की। जो वृश्चिक राशि की जातक हैं, आज आपको चारों तरफ से धन लाभ होने का समाचार मिलेगा। परिवार में शुभ और मांगलिक कार्य होने से मन प्रफुल्लित रहेगा। भाई बहनों के लिए यह स्वर्णिम समय है, उनको सुख मिलेगा, वाहन खरीदेंगे, घर खरीद सकते हैं, नए कार्य संपन्न होंगे, नई इंडस्ट्री लगाने का योग बन रहा है। जो खास तौर से खेल के क्षेत्र में रुचि रखने वाले खिलाड़ी हैं, उनके लिए उत्तम समय चल रहा है। विदेश गमन का योग बन रहा है। आपके रोग और शत्रु परास्त होंगे, षड्यंत्रकारी विफल होंगे। जो बात आपको खराब लगती है उस तरह की भाषा का प्रयोग दूसरों के साथ न करें। कई बार आप वाणी इतना एग्रेसिव होकर बोलते हैं कि आपके अपने ही आपसे शत्रुवत बर्ताव करते हैं और अपनों के बीच में गैरों जैसे महसूस करते हैं। तो ज़रूरत है आत्ममूल्यांकन करने की और अपने में सुधार करने की। सावधानी क्या बरतनी है, आप गुस्से पर नियंत्रण रखें। उपाय क्या करना है, राम भक्त श्री हनुमान जी की आराधना करें। शुभ अंक छह, शुभ रंग है केसरिया, लक मीटर है आठ, हरे कृष्ण।
बात करते हैं धनु राशि की। जो धनु राशि के जातक हैं, आज आपको बेवजह गुस्सा आएगा। गुस्से पर अगर आप नियंत्रण नहीं रखेंगे तो आपका कार्य बिगड़ सकता है, इसलिए गुस्से पर नियंत्रण रखें। यदि आप संपादक हैं, संपादकीय कार्य करते हैं तो आपके लिए शुभ समाचार है, आपको धन लाभ होगा, पुरस्कृत किए जा सकते हैं। देश विदेश की यात्रा का योग बन रहा है। स्वास्थ्य को लेकर के चिंता हो सकती है, इसलिए स्वास्थ्य पर विशेष ध्यान रखने की जरूरत है। आज आपको सरकारी नौकरी मिलने का भी योग बन रहा है, पदोन्नति का योग बन रहा है। आप अपनी ऊर्जा का प्रयोग सही दिशा में लगावें। कई बार बहुत नेगेटिव थॉट में चले जाते हैं, परेशान हो जाते हैं, तो नकारात्मक विचारधारा से दूर रहिए। आज आपको कोई बड़ा जिम्मेदारी मिल सकता है, कोई लेखक हो सकते हैं, किताबें लिख सकते हैं, ग्रंथकार हो सकते हैं। शिक्षा के क्षेत्र में उच्च पद प्राप्ति का भी योग बन रहा है। सावधानी क्या बरतनी है, स्वास्थ्य को लेकर के सचेत रहिए। उपाय क्या करना है, पीली वस्तु का दान करें और हल्दी का गांठ अपने पर्स में रखें। शुभ अंक है आठ, शुभ रंग है पीला, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। बात करते हैं मकर राशि की। जो मकर राशि के जातक हैं, आज आपको निर्माण कार्य करने का अवसर मिलेगा, कंस्ट्रक्शन और माइंस से धन मिलेगा। गुस्से में और शीघ्र निर्णय लेने से बचें, नहीं तो आपको भारी नुकसान हो सकता है। कई बार आप बहुत एग्रेसिव होकर निर्णय लेते हैं, जल्दबाजी में लेते हैं, जिससे आपको दिक्कत होती है। नए प्रकार के व्यापार करने के अवसर मिलेंगे, शुभ कार्य का योग बनेगा, जमीन एवं वाहन खरीद सकते हैं। रोग एवं शत्रु आपके परास्त होंगे, माता पिता का सुख मिलेगा, आपको नए तरह के कार्यों से धन लाभ मिलेगा, परेशानियां दूर होंगी। विदेश यात्रा का योग बन रहा है और सरकार से लाभ मिलेगा। तेज गति की गाड़ी न चलावें। पर सावधानियां क्या बरतनी है, अत्यधिक व्यय करने से बचें। उपाय क्या करना है, सरसों के तेल का दीपक जलाना आपके लिए बेहतर रहेगा। शुभ अंक है आठ, शुभ रंग है हरा, लक मीटर है सात। हरे कृष्ण। बात करते हैं कुंभ राशि की। जो कुंभ राशि के जातक हैं, आज आपके परिवार में शुभ और मांगलिक कार्य होने के अवसर मिलेंगे। भाई बहन के लिए यह समय अच्छा है। रोजी रोजगार के क्षेत्र में किया गया प्रयास सार्थक होगा। भाई बहन को सुख समृद्धि में वृद्धि का योग बन रहा है। नए व्यापार के अवसर मिलेंगे। विद्यार्थियों और खिलाड़ियों के लिए यह समय सर्वोत्तम चल रहा है। विद्यार्थियों की करियर के लिए बहुत अच्छा है, खिलाड़ियों की करियर के लिए भी अच्छा है। खिलाड़ियों को खेल जगत से लाभ मिलेगा और अगर आप कोई मैच खेलने के लिए सोच रहे हैं तो उस मैच में आपको विजयश्री मिलेगी।
सावधानी क्या बरतनी है? जल्दबाजी में निर्णय लेने से बचें, हेल्थ पर विशेष ध्यान रखें। उपाय क्या करना है? जरूरतमंद को भोजन करावें। शुभ अंक है आठ, शुभ रंग है हरा, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। बात करते हैं अंतिम राशि मीन की। जो मीन राशि के जातक हैं, आज आपको अपने भावनाओं पर नियंत्रण रखें। कई बार आप भावुकता में बह के काम करते हैं जो आपके लिए नुकसानदेह हो सकता है, तो भावुकता में बह के कोई भी निर्णय न लें। दिल के बजाय दिमाग से निर्णय लें। आज अपने कीमती वाणी से धन कमाने का योग बन रहा है। समय आपका बहुत कीमती है, समय का सदुपयोग करिए और यह जो समय है अनुकूलता लिए हुए है। भाग्य भी आपका प्रबलतम तरीके से साथ दे रहा है। जितना आप मेहनत करेंगे उससे ज़्यादा आपको धन लाभ होगा। प्रचुर मात्रा में धन लाभ मिलने की संभावना बन रही है। माली हालत सशक्त होगी। दूर देश की यात्रा होगी, विदेश गमन का योग बन रहा है। आपके पुराने मित्रों के मिलने से मन प्रसन्न रहेगा। आज आपको शिक्षा में कोई बड़ी जिम्मेदारी मिल सकती है। सावधानी क्या बरतनी है? आपका समय स्वर्णिम चल रहा है, समय का सदुपयोग करें, आलस्य में अपना समय नष्ट न करें। उपाय क्या करना है? पीली वस्तु का दान करें। ओम श्रीम श्री नमः इस मंत्र का जप करें। शुभ अंक है तीन, शुभ रंग है पीला, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। अब हम बात करते हैं आज के दिन जन्मे जातकों के बारे में। आज जिन दर्शकों का जन्मदिन है उनके जन्मदिन की बहुत बहुत बधाई, ढेरों शुभकामनाएं। आपका जन्मदिन शुभ हो, मंगलमय हो, आप खूब प्रगति करिए, आगे बढ़िए, आपका चतुर्दिक विकास हो, सुख समृद्धि ऐश्वर्य पद प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी हो, आप पर भगवान भोलेनाथ की कृपा बरसे। Happy birthday. आज जिन दर्शकों का जन्मदिन है उनका मूलांक होता है चार, तो खास तौर से चार, तेरह, बाईस और इकतीस तिथि की जो जन्म जातक होते हैं उनका मूलांक होता है चार। चार नंबर संघर्ष का अंक होता है। व्यक्ति ऐसे लोग सेल्फ मेड होते हैं। यह वर्ष आपके लिए काफ़ी अच्छा होगा। आर्थिक स्थिति अच्छी होगी, नौकरी मिलेगी, घर वाहन के लिए अच्छा है, दाम्पत्य जीवन के लिए अच्छा है, एकेडमिक करियर के लिए अच्छा रहेगा। जनवरी से लेकर जून तक का कालखंड आपके लिए स्वर्णिम है। उत्तरोत्तर विकास, प्रगति, चतुर्दिक लाभ होगा। और जुलाई से लेकर दिसंबर तक का कालखंड थोड़ा सा चुनौती भरा होगा, उतार चढ़ाव आएंगे, लेकिन आप परिस्थितियों पर नियंत्रण रखते हुए आगे बढ़ेंगे। सावधानी क्या बरतनी है? बहुत ज़्यादा किसी ब्लाइंड ट्रस्ट करना ठीक नहीं है, हार्ड वर्क करने की जरूरत है, कोई चीज़ कल पर न टालें। उपाय क्या करना है? संकट मोचन हनुमान जी की आराधना करें, वर्ष पढ़ें तो ग्यारह बार हनुमान चालीसा का पाठ करें और हनुमान जी के पैरों में चमेली का तेल और सिंदूर का लेप लगावें, आपके लिए अच्छा रहेगा। अब हम बात करेंगे गुरु के नुस्खे की। गुरु के नुस्खे में आज हम आपको बताएंगे कि यह जो सनातन धर्म होता है इसमें दिन का बड़ा महत्व है और प्रत्येक दिन अपने आप में बड़ा महत्व है। हर दिन का स्वामी होता है। आज है बुधवार।
इसका बुधवार दिन का स्वामी बुध ग्रह होते हैं। बुध को कहते हैं कि ग्रहों का राजकुमार है। बुध ग्रह के अच्छा होने से व्यक्ति गणितज्ञ होता है, फिजिक्स का ज्ञाता होता है, लेखक होता है, साहित्यकार होता है और विद्वान होता है। यदि आपकी कुंडली में बुध ग्रह खराब है तो आपकी माली हालत अच्छी नहीं होती, आपको कई तरह की प्रॉब्लम होती है, आपके ऊपर कर्जे हो जाते हैं, दिक्कतें होती हैं। तो इन सब चीज़ों से आपको बचने के लिए क्या करना है कि भगवान श्री गणेश की आराधना करनी है। तो आज आपको मैं बताऊंगा तीन उपाय, अगर आप करते हैं तो आपको आजीवन धन की कमी नहीं रहेगी। आप क्या करें कि 21 बुधवार भगवान श्री गणेश को दुर्वा अर्पित करिए और गंग गणपतये नमः, भाल चंद्राय नमः, विकटाय नमः, लंबोदराय नमः, जो मंत्र इसमें आपको अच्छा लगे, कोई एक मंत्र, एक माला, तीन माला आप प्रत्येक बुधवार के दिन करिए। और पांच मेवा ले लीजिए, पांच प्रकार का मेवा, गाय के दूध से खीर बनाइए और खीर बना के भगवान श्री गणेश को अर्पित करिए और उसी खीर से 24 बार हवन कर दीजिए, हवन सामग्री मिला के। आप देखेंगे कि आपका दिन अच्छा होगा, शुभ होगा, आपकी परेशानियां दूर होंगी, आर्थिक स्थिति सशक्त होगी और जो परेशानियां सब समाप्त होगी। भाग्य गुरु कार्यक्रम में बस आज इतना ही। फिर हम आपसे कल इसी समय इसी वक्त मिलेंगे। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। आप देखते रहिए न्यूज़ स्टेट उत्तर प्रदेश उत्तराखंड। नमस्कार।